को बनाएँगे बिल्कुल ही नए तरीके से, जिससे ना ही कड़वे लगेंगे और बिल्कुल सूखे सूखे भी नहीं लगने वाले हैं और इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाने वाला है। तो ढाई सौ मैंने लिया है करेला और अच्छी तरह से हल्का सा इसे ऊपर के छिलके छील लेंगे। उसके बाद क्या करना, गोल गोल कटिंग में इसे आपको कट के तैयार कर लेने हैं। बहुत ही टेस्टी वाली रेसिपी बनेगी karele की। मैंने बहुत सारी रेसिपी डाली है। अगर इस तरह के आपने सब्जी नहीं बनाई है तो एक बार ज़रूर बनाइएगा। तो ये देखिए सभी को मैंने ले ली है karele को, स्वाद अनुसार नमक डाला है, थोड़ा सा हल्दी का पाउडर डाला है। उसके बाद क्या करना है, पंद्रह से बीस मिनट इसे आपको इसी तरह छोड़ देना है ताकि जितने भी कड़वापन टेस्ट है ना वो बिल्कुल ही खत्म हो जाए, ना के बराबर हो जाए। और अगर रही बची कसर भी होगी ना तो उसे भी पूरा दूर करने वाले हैं और इस रेसिपी को बिल्कुल ही चटपटे अंदाज में बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको अगर करेला लिए हैं तो उसके आधे आपको प्याज लेने हैं कम से कम। और ये देखिए कुछ चीज़ें हैं जिससे इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाएगा। तो मैंने लिया है ज़ीरा, सरसों और कुछ दालें का इस्तेमाल किया है। और हाँ, इसमें थोड़ा सा मैंने मेथी भी डाला है, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। अगर कभी karele की रेसिपी बनाते हैं और ये सब चीज़ नहीं डालते हैं ना तो एक बार ज़रूर डाल के बनाइएगा। तो ये देखिए सबसे पहले आपको तेल लेना है, तेल को बिल्कुल ही अच्छी तरह से गर्म करना है और सबसे पहले आपको करेला डाल देना है। जितने भी एक्स्ट्रा अगर पानी निकलेंगे ना तो पानी को आपको हटा देने हैं और karele का इस्तेमाल करना है और karele को अच्छी तरह से आपको भून लेने पड़ेंगे। अलट पलट के अच्छी तरह से थोड़ा सा क्रिस्पी से कर लेना है ताकि जितने भी कड़वापन टेस्ट है बहुत ही अच्छी तरह से ख़त्म हो जाए। अगर भरवा karele की आप मेरी रेसिपी नहीं देखी है तो जाके देखिए, बिल्कुल ही डिफरेंट तरीके से मैंने बनाई है। अगर आपको कभी भी भरवा karele आपको टेस्टी नहीं लगते हैं, बिल्कुल ही कड़वा सा टेस्ट आता है ना, तो मेरे इस जाके चैनल में ज़रूर देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगी आपको। तो देखिए सभी karele को मैंने भून के निकाल लिया है, थोड़ा सा मैंने इसी में तेल डाल दिया है। उसके बाद मैंने यूज किया है दालों का, तो चना दाल लिया है, उड़द दाल लिया है, जीरा, सरसों, मेथी जो मसाले निकाले थे ना बस उसी को डाल के अच्छी तरह से तड़कने देना है। उसके बाद आपको प्याज को डाल लेना है। ये देखिए प्याज को डालना है बहुत ही कम तेल में इस रेसिपी को मैं बनाने वाली हूँ। अगर आप ज़्यादा तेल डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, लेकिन मैं बहुत ही कम तेल में बिल्कुल ही नए आइडिया के साथ इस रेसिपी को बनाने वाली हूँ। तो karele भून के तो निकाल लिए हैं। उसके बाद ये देखिए प्याज को आपको लगातार आपको चला चला के भून लेना। अगर जल रहे हैं तो हल्का सा पानी भी डाल सकते हैं। टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने डाल दिया इसमें करी के पत्ते, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। कभी भी अगर karele की रेसिपी में करी पत्ते नहीं डालते हैं या फिर दालों का इस्तेमाल नहीं करते हैं ना तो एक बार जरूर करिएगा। अगर टमाटर है तो टमाटर जरूर डालिएगा। एक टमाटर को मैंने कट करके डाला है, नहीं है तो उसके बिना भी बना सकते हैं। प्याज की मात्रा थोड़ी सी आप बढ़ा दीजिएगा। और अच्छी तरह से ये देखिए टमाटर को भी भून लिया है, प्याज भी अच्छी तरह से मैं भून रही हूँ। अब इसे और भी टेस्टी बनाने वाली हूँ कुछ सामान और डाल के। तो इसमें मैंने ऐड कर दिया है लहसुन और अदरक के पेस्ट। ये देखिए थोड़ा सा मैंने लिया है आधा चम्मच के करीब, थोड़ा सा मैंने पानी डाल दिया है और हल्के से पानी डाल के फिर से भून लेना है ताकि प्याज भी ना जले और मसाले भी अच्छी तरह से भून के तैयार हो जाए। अब इसे और भी टेस्टी बनाने वाले हैं तो आपको हरी मिर्च का इस्तेमाल करना है। karele तो वैसे तीखे होते हैं लेकिन हरी मिर्च डालेंगे ना तो इसका फ्लेवर है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है।
आधा चम्मच हल्दी का पाउडर डाला है, थोड़ा सा मैंने मिर्ची का पाउडर डाला है, थोड़ा सा धनिया का पाउडर डाला है और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है ज़ीरा का पाउडर। बहुत ही कम मात्रा आपको रखनी है मसाले की और डाल के आपको क्या करना है, अच्छी तरह से भून लेना। फिर से वही काम करना है, मसाले को बिना जलाए आपको अच्छी तरह से दो से तीन मिनट भूनना है, क्योंकि ये पाउडर वाले मसाले हैं ना तो आराम से भून जाएँगे। अब इसे और भी टेस्टी बनाने वाले हैं तो इसमें क्या यूज किया है जिससे एकदम कड़वापन खत्म हो जाएगा और बिल्कुल ही करेले हमारे चटपटे बनेंगे। तो सबसे पहले आपको अगर काश्मीरी लाल मिर्च है तो थोड़ा सा डाल दीजिएगा, अच्छा सा लुक आता है, बहुत ही अच्छा सा कलर दिखता है। अगर है तो डालिएगा, नहीं तो आप इसके बिना भी ये रेसिपी बना सकते हैं। अब चलिए वो चीज़ मैं दिखाने वाली हूँ जिससे इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है। ये देखिए मैंने यूज किया है इसमें इमली के पानी का। अगर कई बार आपने ये करेले की रेसिपी बनाई होगी, आम डाल के बनाए होंगे, आमचूर डाल के बनाए होंगे, नींबू डाल के बनाए होंगे, लेकिन कभी अगर आपने इमली की पानी का इस्तेमाल नहीं किया है और ये रेसिपी बनाई है ना, तो बिल्कुल तो बिल्कुल ये रेसिपी को एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा। जितने भी आपने करेले की रेसिपी खाई है ना, सभी फीके लगने वाले हैं, इतनी ये टेस्टी होती है। इमली के पानी में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है जो करेले को और भी टेस्टी बना देता है। उसके बाद मैंने भुने हुए करेले को डाल दिया है और अच्छी तरह से आपको मिक्स कर लेना है। अच्छी तरह से प्याज में इसे कोटिंग कर लेना है। इससे क्या हो जाएंगे ना, बहुत ही टेस्टी वाली आपकी करेले की रेसिपी बनेगी। और हाँ, ये इस तरह की अगर करेले की रेसिपी और भी देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में बहुत सारी पड़ी है। और अगर ये रेसिपी आपको पसंद आती है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। और ये देखिए लास्ट में मैंने डाला है थोड़ा सा नमक, क्योंकि मैंने नमक करेले में ही ऐड किया था और जो प्याज वगैरह भुने उसमें नमक नहीं डाला है, तो आपको हिसाब से डालना। उसके बाद फिर से मैंने इमली की पानी लिए है। इमली का जो टेस्ट है ना इसमें बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है और बिल्कुल ही यूनिक सी आपकी सब्ज़ी बनके तैयार हो जाती है। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने भून दिया है। अब इसे और भी अच्छी तरह से प्याज थोड़े से मॉश हो जाए, ताकि इसे अगर आप रोटी के साथ या चावल के साथ खाएं ना तो बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आए। उसके लिए आपको थोड़ा सा कवर कर देना है और कवर करके एकदम गैस की फ्लेम बिल्कुल ही कम कर देनी है इसी बीच। उसके बाद आपको देखिएगा, ये देखिए फाइनल लुक, आप देख के ही समझ सकते हैं कि करेले हमारे कितने चटपटे बने होंगे। अगर आपने इस तरह के करेले की रेसिपी नहीं खाई है ना तो एक बार ज़रूर बनाइएगा। तो मिलते हैं फिर से नेक्स्ट रेसिपी में।